हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुनील कुमार और आप देख रहे हैं चैनल DoubtHut। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको करवाऊंगा कक्षा दसवीं Haryana Board के कक्षा दस का फिजिकल का पेपर। जी हाँ, फिजिकल एजुकेशन के पेपर को हम सॉल्व करेंगे। प्यारे बच्चों, ये पेपर जो होगा आपका ये साठ नंबर का होगा और समय होगा वो ढाई घंटे के बजाय तीन घंटे का रहेगा। तो इसमें एक से पंद्रह तक के जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके वस्तुनिष्ठ होंगे। सोलह से इक्कीस तक के प्रश्न उत्तर आपके वो आएंगे वो अति लघुत्तरीय होंगे। बाईस से सत्ताईस हैं वो लघुत्तरीय प्रश्न होंगे और प्रश्न संख्या अट्ठाईस से तीस तक होंगे वो दीर्घ उत्तरात्मक होंगे। तो प्यारे बच्चों, ये Sample Paper बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पेपर को शुरू करते हैं। सबसे पहले है, टाइफाइड रोग किस जीवाणु द्वारा फैलता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोनों मीडियम में दिया हुआ है यहाँ पर, तो मैं दोनों मीडियम करवा देता हूँ आपको। Typhoid disease is transmitted by which organism? तो इसका आंसर होगा ए, साल्मोनेला टाइफी। इसका आंसर हो जाएगा बच्चों साल्मोनेला टाइफी। ये उस वायरस का नाम है, सॉरी उस जीवाणु का, बैक्टीरिया का नाम है जिससे टाइफाइड फैलता है। सेकंड क्वेश्चन है, हमारे शरीर में उपस्थित खून में हीमोग्लोबिन कौन सा तत्व बनाता है? यानी बच्चों इसमें पूछा गया है कि which element is responsible for producing haemoglobin in the blood of our body. तो इसका सही आंसर होगा लोहा, आयरन। थर्ड क्वेश्चन है, भारत में स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही आसान प्रश्न है, तो इसका आंसर आप सभी को पता है, पंद्रह अगस्त। When is independent day celebrated by, celebrated in India? इसका आंसर आएगा ए, पंद्रह अगस्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम गीत किस पुस्तक में छपा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर पूछा जाता है। In which book Vande Mataram song published? तो इसका आंसर होगा डी, आनंद मठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 के एशियाई खेल कहाँ आयोजित हुए थे? Where was the two twenty two Asian Games organised? तो इसका आंसर होगा बच्चों चीन के अंदर, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स दिवस कब मनाया जाता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। When is world AIDS day observed? इसका सही आंसर होगा डी, एक दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन्थ। अब बच्चों छः के बाद जो क्वेश्चन होंगे आपके वो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, मल्टीपल चॉइस नहीं होंगे। तो आगे नेक्स्ट है, रक्त को जमाने में विटामिन सहायक होता है। Vitamin is helpful in blood of clotting. इसका सही आंसर आएगा vitamin K. Vitamin K blood को जमाने में सहायक होता है।
प्रश्न नंबर आठ है, कर्ण मल्लेश्वरी खेल से संबंधित है। कर्ण मल्लेश्वरी एक खिलाड़ी है बच्चों, और ये जो है ये भारोत्तोलन से या वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। Karnam Malleswari is associated with weight lifting game. Next question है, दालों से हमें मिलता है। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दालों से हमें प्रोटीन मिलता है। We obtain protein from pulses. प्रश्न नंबर दस है, मानव खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती हैं? How many bones are there in human skull. बहुत इंपॉर्टेंट कई बार पूछा जाता है ये प्रश्न, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी टू, बाईस। प्रश्न नंबर ग्यारह है, पृथ्वी के कितने भाग पर जल उपस्थित है? How much part of earth has water. तो बच्चों इसका आंसर होगा थ्री बाई फोर, यानी कि तीन चौथाई भाग पर, तो लगभग पिचहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है। प्रश्न नंबर बारह है, लवलीना बोरगोहेन किस खेल से संबंधित है? तो बच्चों ये खिलाड़ी है एक, इसको बताना है कि किस खेल संबंधित, किस खेल को खेलते हैं ये। तो to which game Lovlina Borgohain is associated, तो इसका आंसर हो जाएगा बॉक्सिंग, मुक्केबाजी। नेक्स्ट, इसके बाद बच्चों आगे जो प्रश्न नंबर तेरह है वो स्टेटमेंट, असर्शन और रीजन वाला है, अभिकथन और कर्ण वाला, कारण वाला। यहाँ पर देखो क्या होता है कि इसमें आपको एक अभिकथन, एक असर्शन दिया मिलेगा और एक रीजन दिया मिलेगा। देखना आपको कि दोनों सही हैं या एक सही है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन होंगे, जैसे ए, बी, सी और डी। अगर आपका फर्स्ट ए अभिकथन सही है और आर आपका रीज़न गलत है तो आपका आंसर होगा ए। यदि ए है अभिकथन वो गलत है और आपका रीज़न है वो सही है तो आपका आंसर होगा बी। अगर ए राइट है, सही है और आर है वो गलत है, सॉरी ए है वो राइट है और आर है वो not correct explanation of A, तब आपका, आपका आंसर होगा सी। जब ए और आर अभिकथन और कारण दोनों सही हैं एंड are है जो वो correct explanation of A, R के अंदर और ए के अंदर एक संबंध है, तो वहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा डी। तो आपको बड़े ध्यान से इस प्रश्न को करना है, ये दो प्रश्न आपके पेपर के अंदर आएंगे। तो प्रश्न नंबर तेरह को पढ़ लेते हैं। अभिकथन है, मिंटा मिनमाटा एक हानिकारक रोग है। यहाँ पर बच्चों ये जो आपस में वर्ड्स को मिलाया हुआ, बीच में गैप नहीं है। मिनमाटा एक हानिकारक रोग है और कारण दे रखा है कि मिनमाटा रोग पारे की अधिकता के कारण हो जाता है। तो बच्चों ये दोनों ही सही हैं। मिनमाटा एक रोग है और ये पारे की अधिकता के कारण होता है। तो ए और आर दोनों सही हैं और ए के और आर के बीच में एक संबंध भी है, क्योंकि ऊपर कहा गया है कि मिनमाटा एक हानिकारक रोग है, बाद में बताया गया कि मिनमाटा रोग पारे की अधिकता से होता है। तो दोनों के अंदर संबंध है और दोनों क्या है सही है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, मानव शरीर की रचना का अध्ययन करने वाले विज्ञान को शरीर रचना विज्ञान कहते हैं। बिल्कुल सही है। आर है, इसका कारण दे रखा है, मानव शरीर हड्डियों से बना एक अस्थि पिंजर है जो मांसपेशियों से ढका हुआ है। बिल्कुल सही है। तो ए और आर दोनों सही हैं और ए आर के बीच में संबंध भी है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका चार। यहाँ पर वन टू थ्री फोर दे रखा है तो यहाँ पर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलेटिक्स को खेलों की रानी कहा जाता है, कारण है ट्रैक व फील्ड इवेंट्स में भाग लेने वाले को एथलीट कहते हैं। तो बिल्कुल सही है, एथलेटिक्स को हम खेलों की रानी कहते हैं, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। अभी कथन हमारा आर है वो भी सही है कि ट्रैक व फील्ड में इवेंट्स लेने वाले को एथलेटिक कहते हैं, और यहाँ दोनों के बीच में संबंध भी है। नीचे बताया गया कि एथलेटिक किसे कहते हैं, ऊपर बताया गया है कि एथलेटिक्स को खेलों की रानी कहते हैं। तो ये दोनों ही सही हैं और दोनों आपस में संबंधित हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसका फोर। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। सॉरी, यहाँ पे हो जाएगा थर्ड, क्या होगा यहाँ पर थर्ड होगा। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा थर्ड। तो बच्चों ये पंद्रह क्वेश्चन आपके छोटे क्वेश्चन थे एक एक नंबर वाले, ये सारे हमने कर लिए हैं। इसके बाद है आगे प्रश्न नंबर सोलह, वेरी शॉर्ट है ये, बीस से तीस शब्दों में इसका आंसर लिखना होता है। तो पहला प्रश्न है वी, विसंक्रमण किसे कहते हैं, तो इसको आप अपनी बुक में देख के लिख सकते हैं। नेक्स्ट एक देशभक्ति नागरिक के अपने देश के प्रति क्या कर्तव्य है, बहुत ही आसान है ये, सभी को अपने कर्तव्यों का पता है कि हमारे देश के प्रति क्या कर्तव्य हैं। संविधान ने हमें कुछ कर्तव्य और कुछ अधिकार दिए हुए हैं, तो यहाँ से आप इसको आराम से लिख सकते हैं। अगला है भारत की राष्ट्रीय एकता का मूल मंत्र क्या है, बिल्कुल इजी है, इसको भी आप अपनी बुक से लिख सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है कि राष्ट्रीय ध्वज किन किन अवसरों पर लहराया जाता है, तो दोनों में से आपको यहाँ पर चॉइस दे रखी है, कोई ये करना है। बिल्कुल आसान प्रश्न है बच्चों ये भी। आगे है प्रश्न नंबर अठारह, विटामिन सी के बारे में लिखो, इसको आप लिख सकते हो। विटामिन सी के स्रोत क्या क्या है, विटामिन सी किस काम आता है, इसकी कमी से आपको पता है कि स्कर्वी रोग हो जाता है और खट्टे पदार्थों के अंदर अधिकतर विटामिन सी मिलता है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, जोड़ कितने प्रकार के होते हैं, जॉइंट्स के बारे में लिखना है आपको कि जोड़ कितने प्रकार के होते हैं। हमारे शरीर के अंदर बहुत जगह जोड़े हैं, जैसे कंधे का जोड़ है, भुजा का जोड़ है, या फिर हमारे घुटनों का जोड़, इनके बारे में आपको लिखना है। संतुलित आहार क्या बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ईजी प्रश्न है, हर बार पूछा जाता है। प्रश्न नंबर इक्कीस है, गणतंत्र दिवस पर नोट लिखे, बहुत आसान है। छब्बीस जनवरी रिपब्लिक डे होता है, इस दिन इसको आप भी लिख सकते हैं आराम से।
तो बच्चों इस प्रकार से ये प्रश्न दे रखे हैं। आगे भी प्रश्न है बाईस तेईस, बहुत आसान है। इन सबको आप अपनी बुक की सहायता से हल कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों पेपर आपका बहुत ही ईजी दे रखे है Sample Paper ये। बाकी पेपर आपका जो आएगा रियल पेपर वो बहुत ईजी होगा, तो इस पेपर से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और हाँ, अगर आप और भी Sample Paper देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में आपको कक्षा दस के सभी विषयों के Sample Paper हैं वो मिल जाएंगे। आप वहाँ से प्लेलिस्ट से उनको देख सकते हैं। धन्यवाद।